श्री राम जब सुग्रीव के साथ माता सीता को डूढने के लिए ब्रह्मन कर रहे थे तब सुग्रीव का भोगोलिक ज्यान देखकर श्री राम अच्छम बित रह गए तब सुग्रीव ने बताया कि जब बाली से बचकर वो भाग रहे थे वो कही सारे स्खानों पर गये पर कहीं भी उन्हें एक खुचज्च शरंड श्ठली नहीं मिली बाली सुगरीव के प्राणों का प्यासा था उसका अंत करना चाहता था और सुगरीव बस अपने प्राण बचा कर भाग रहा था एक स्थान से दूसरे स्थान पर, दूसरे स्थान से तीसरे स्थान पर, इस आपदा के कारण सुगरीव का ये भोगोलिक ज्ञान बढ़ा, इस कारण समझें, ये जीवन में जो समस्याइं आती हैं, कठिनाई आती हैं, इन्हें देख के हम तरस्त हो जाते हैं, दुखी हो जात कि दुखी वोने की आवशकता नहीं क्योंकि कडिनाई कुछ सीखाने के लिए ही आती है वो सीख प्राप्त करना आती अवशक है उस शीख पर अपना ध्यान के इंदरित कीजिये उस सीख का आनंद उठाईये जीवन में आगे बढ़िये और मेरे साथ प्रेम से कहिए राधे, राधे